Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ जो मेरा 30 डेज 30 मिनट Bike मेंटेनेंस वाला सीक्रेट है वो आपके साथ शेयर करने वाला हूं। देखो, ज़्यादा कुछ भी नहीं करना, जस्ट 30 दिन में एक बार 30 मिनट के लिए वक्त निकालना है और उस 30 मिनट में अपने Bike के मेंटेनेंस से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जिसका आपको खुद से ख्याल रख लेना है। अगर आप ऐसा करते हो तो इससे क्या होगा कि लंबे समय तक, काफ़ी सालों तक आपकी जो Bike है वो बाहर से भी बेहतर रहेगी और engine वाइज भी सब कुछ बेहतर रहेगा, engine का जो परफॉर्मेंस है वो बेहतर रहेगा, engine हेल्दी और सेफ भी रहेगा जस्ट 30 मिनट में अगर आप ध्यान दे देते हो। मैं खुद भी ऐसा करता हूं और रिजल्ट ये है कि जो मेरी Bike है एवेंजर 150, इसके साढ़े पाँच साल हो गए और साढ़े पाँच साल बाद भी ये Bike बाहर से भी देखने में बेहतर है, सब कुछ बेहतर है, रंग पेंट वगैरह सब कुछ बेहतर है। इसके अलावा जो engine है वहां पे भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और जो दूसरी Bike है BMW G three ten R, उसके तो अभी एक साल हुआ और एक साल बाद भी ये Bike बिल्कुल नई जैसी है। तो आगे इस वीडियो को बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ये वीडियो, इसलिए पूरा देखें। और अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। फ्रेंड्स, शुरुआत साफ सफाई के साथ ही करना। सबसे पहले क्या करो कि अपने Bike को अच्छी तरह से क्लीन कर दो, Bike को अच्छी तरह से वॉश कर दो खुद से ही। और उसके बाद क्या है कि Bike को अगर पॉलिश कर देते हो तो ये भी बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। पॉलिश करना बहुत ही मुश्किल नहीं है, पॉलिश सही तरीके से किस तरह से करना चाहिए ये आप इस वाले वीडियो से जान सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और जिस पॉलिश का मैं यूज करता हूं उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे ही साफ सफाई एक बेहतर तरीके से हो जाए, Bike अच्छे से धुल जाए, उसके बाद पॉइंट नंबर टू पे आना और सिंपली आपको करना क्या है कि आपके Bike का जो चेन है उसको आपको लुब्रिकेट कर देना है। यहाँ पे आप गियर ऑयल को भी डाल सकते हो, इसके अलावा जो चेन स्प्रे है उसे भी डाल सकते हो। ध्यान रखें कि चेन में आपको जो यूज्ड engine ऑयल है, जो जला हुआ मोबिल है, उसे बिल्कुल नहीं डालना है, ग्रीस को भी नहीं डालना है। क्यों नहीं डालना है ये आप इस वीडियो को जान सकते हो और जो वीडियो का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही जो गियर ऑयल है, जो चेन स्प्रे का मैं यूज करता हूं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चेन का बहुत ज्यादा ख्याल रखना जरूरी है। अब चेन वाला काम हो ही रहा, लुब्रिकेशन हो ही रहा है, तो लगे हाथ आप पॉइंट नंबर थ्री में आ जाओ और बाकी के जो लीवर्स वगैरह है उसे भी लुब्रिकेट कर दो, बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। जहां पे आप आते हैं brake lever, clutch lever, gear lever, kick lever, side stand, main stand, foot rest, इन्हें भी आप लुब्रिकेट कर दो। यहां पे आप जला हुआ मोबिल भी डाल सकते हो, ग्रीस को भी डाल सकते हो, गियर ऑयल को भी डाल सकते हो। और बेस्ट ये होता है कि WD-40 का आप यूज कर लो, इससे क्या होता है कि जंग नहीं लगता और अगर जंग लगा हुआ है तो उससे भी ये निकाल देता है। मैं खुद भी WD-40 ही यूज करता हूं, बहुत ही बेहतर प्रोडक्ट है, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि गेम खेलकर पैसे कमाने की बात ही कुछ और है। क्या आपको नहीं पता? मैं बात कर रहा हूँ Playerzpot ऐप की, जो कि मेरा personal favourite fantasy gaming app है। इस ऐप में आपको 15 से भी ज़्यादा गेम्स मिल जाएंगे, जैसे कि fruit slice, snakes and ladders, ship fight, rummy, housie, chess, Antman etcetera. और यहाँ पे आप अपने बचपन के फेवरेट जो गेम है लूडो, उसे भी खेल सकते हो और लाखों रुपए कमा भी सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे क्लिक करके आप लूडो गेम को ज्वाइन कर सकते हो। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लाइव चैट कर सकते हो, साथ ही प्राइवेट लूडो पॉट में फ्रेंड्स के साथ भी खेल सकते हो। अब सवाल है कि Playerzpot पे ही क्यों खेले? मैं आपको बताना चाहूंगा ये मेड इन इंडिया है, 100% सेफ एंड सिक्योर है, 7 मिलियन से भी ज़्यादा यूजर्स है, साथ ही यहाँ पे बहुत ईजी विड्रॉल भी है। और बोनस मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप मेरे रेफरल कोड प्लेज 200 को यूज़ करते हो तो आपको दो सौ रुपये का साइन अप बोनस भी मिल जाएगा। साथ ही जो Playerzpot का रिफर एंड अर्न वाला प्रोग्राम है उसके तहत अगर आप इस ऐप को अपने फ्रेंड्स को रिफर करते हो और उनके विनिंग पे भी आपको दो परसेंट हमेशा मिलता रहेगा। तो फ्रेंड्स डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बहुत ही बेहतरीन ऐप है, इस ऐप को आप जरूर से डाउनलोड कर ले। चलिए टॉपिक पे वापस आते हैं। तो लुब्रिकेशन सारा हो गया, उसके बाद आपको एक नज़र मारना है engine ऑयल में। आपको देखना है कि आपके Bike में जो engine ऑयल डाला गया उसका जो लेवल है, जो क्वांटिटी कहीं वो जो मिनिमम का लेवल है उससे कम तो नहीं हो गया है। ये बहुत ज़्यादा जरूरी है और इसे बिल्कुल चेक करना चाहिए, बहुत मुश्किल नहीं है, हार्डली एक मिनट ही लगेगा। तो आप engine ऑयल को देख लो। फ्रेंड्स ये बहुत जरूरी है कि engine के परफॉर्मेंस, power आउटपुट, mileage वगैरह के लिए कि engine के अंदर में सही क्वांटिटी में सही क्वालिटी और सही ग्रेड का engine ऑयल हमेशा अवेलेबल हो। तो एक नज़र आप engine ऑयल पर भी मार लो, engine ऑयल को चेक कर लो और अगर कम है तो टॉपअप कर लो। वैसे अगर आपको आपके Bike का जो engine ऑयल है उसे किस तरह से चेक करना नहीं पता तो उसके लिए आपको ये वाला वीडियो देखना होगा, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स जब आप लेवल चेक कर ही रहे हो तो एक और चीज का लेवल चेक कर लो जो कि है ब्रेक फ्लूइड। जस्ट आपको देख लेना कि आपके Bike में चाहे डिस्क ब्रेक फ्रंट में हो चाहे दोनों में हो आगे पीछे, तो जस्ट ब्रेक फ्लूइड जो है उसका लेवल कहीं कम तो नहीं हो गया, क्योंकि ब्रेक्स किस तरह से काम करेंगे इस पर जो ब्रेक फ्लूइड की क्वांटिटी है वो भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। और ओवर द टाइम क्या होता है कि जो ब्रेक फ्लूइड है एक तो बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, खराब हो जाता है, उसकी क्वालिटी गिर जाती है, साथ ही क्वांटिटी भी कम हो जाती है। तो एक नज़र एक मिनट लगेगा, आप ब्रेक फ्लूइड में भी मार ले कि हाँ ब्रेक फ्लूइड कैसा है। अब जब ये सब चीज़ आप चेक कर लो उसके बाद आपको एक तरफ ध्यान देना, टायर में आपको आना है। जी हाँ, बहुत जरूरी है चेक करना कि टायर, खास करके अगर ट्यूबलेस टायर दिया गया है तो आप एक बार चेक कर लो कि टायर में कोई कील वगैरह तो नहीं गया है, ठीक है। उससे क्या होगा कि इन केस क्या होता है, ट्यूबलेस टायर में बहुत धीरे धीरे हवा जाता है तो आप वहां से प्रोटेक्ट हो सकते हो। इसके अलावा टायर में जो साइड वॉल वगैरह है वहां पे किसी तरह कोई क्रैक है कि नहीं, कोई डैमेज है नहीं है, तो टायर में आगे दोनों पीछे टायर को आप जरूर अच्छी तरह से चेक कर लो। और एक और इंपॉर्टेंट चीज, अगर टायर पुराना हो गया है तो जो टायर का ट्रेड्स है, ठीक है, उसे भी आप देख लो कि टायर जो है वो कहीं ज्यादा तो नहीं घिस गया है, तो एक नजर टायर पे मारना ही होता है। उसके बाद फाइनली आप एक बार जो शॉकर है, आगे का शॉकर पीछे का शॉकर, चूंकि वहां पे रिंग्स वगैरह होते हैं, ठीक है, स्प्रिंग होता है वहां पे, तो शॉकर के अंदर आप देख लो कि कहीं ऑयल का लीकेज तो नहीं है। ऊपर ऊपर से जस्ट इन्हीं चीजों को आपको इन तीस मिनट के अंदर ही देख लेना है। हो सकता है शुरुआत में आपका तीस मिनट से ज्यादा लग जाए, लेकिन आगे चलकर तीस मिनट में ये सब कुछ कंप्लीट हो जाता, मेरा तो अब फिलहाल हो जाता है। अब देखिए कुछ ऐसी चीजें है जो कि महीने में मेंटेनेंस में ही आता, थर्टी डेज वाले में ही, लेकिन शायद वो आप खुद से नहीं कर सको। उसके लिए आपको कभी भी टाइम निकाल के दस पंद्रह बीस मिनट में आपको कोई भी लोकल गैरेज है, जो रोड साइड गैरेज है, वहां पे जाके आप काम करा लो। दो तीन ही काम कराना है। एक तो जो एयर फिल्टर है उसे निकाल के फटाफट से उसमें जो हवा है वो मरवा दो, एयर फिल्टर को क्लीन करा दो। उसके बाद जो टायर है, टायर में अगर हवा कम है तो टायर में हवा भरवा लो। और तीसरा जो ब्रेक्स है उसे एडजस्ट करा लो। ये काम शायद खुद से आप नहीं कर पाओ तो आप लोकल गैराज में आके ये तीन काम करा सकते हो। तो फ्रेंड्स ये देखो, सुनने में भले आपको लगे कि बहुत ज़्यादा कुछ करना है, लेकिन एक बार जब आप मंथली बेसिस पे इन चीज़ों को करने लगोगे तो आपको मालूम चलेगा कितनी जल्दी कितनी आसानी से सारी चीज़ें कंप्लीट हो गई है। और मैं ऐसा करता हूं क्योंकि तीस दिन में एक बार तीस मिनट के लिए तो कम से कम आप अपने Bike के लिए उसका जो टाइम है वो निकाल ही सकते हो, ताकि लंबे समय तक engine वगैरह भी बेहतर रहे, Bike लुक वाइज भी बेहतर रहे। तो फ्रेंड्स यही है मेरा Bike का 30 डेज 30 मिनट मेंटेनेंस ट्रिक। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.